हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे इकाई फोर के बारे में, बीजगणित तथा बीजगणितीय चिंतन के बारे में। सारे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है दोस्तों जो हमारी एग्जाम की दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट होंगे, सभी के बारे में दोस्तों हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में दोस्तों आपको लास्ट तक बने रहना है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन आपको जरूर से प्रेस कर लेना है। यहाँ पर देखिए ये जो चौथा यूनिट है आपके आठ नंबर का है, यानी कि एक प्रश्न आपके यहाँ से निबंधात्मक प्रश्न होगा और कुछ एक दो प्रश्न आपके छोटे प्रश्न एक दो नंबर के होंगे। यहाँ पर दोस्तों सभी को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। जिन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की आपको एग्जाम में तैयारी की ज़रूरत है उन सभी पर हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखिए पहला जो हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है तो वो है बीजगणितीय चिंतन होता क्या है। तो अंकगणित का सामान्यकरण ही बीजगणित है, अर्थात गणितीय कथनों को बीजगणितीय स्वरूप में व्यक्त कर उनका संबंध देखना, विशेष स्थिति के लिए अज्ञात राशि का मान बता पाना बीजगणितीय सोच का एक मुख्य आधार है। प्रतीकों का उपयोग कर सामान्यकरण करना यही बीजगणित व बीजगणितीय चिंतन कहलाता है। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखें तो अंकगणित तथा बीजगणित में अंतर क्या है। तो यहाँ पर देखिए अंकगणित में किसी क्रियाकलाप पर केंद्रित होने का अर्थ है विशिष्ट आंकिक उत्तरों का ज्ञान करना, जबकि बीजगणित में प्रक्रियाओं एवं संबंधों की उत्पत्ति तथा उन्हें सामान्य तथा सरल रूप में व्यक्त करने की जोर दिया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर प्रक्रिया से चरण की ओर बढ़ने के चरण कौन कौन से हैं। थोड़ा सा यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है, आपको ध्यान में रखना है कि प्रक्रिया से नियम की ओर बढ़ने के चरण कौन कौन से हैं। पहला है विद्यार्थियों को विभिन्न परिस्थितियों में दिए गए संबंधों को सामान्य रूप में प्रदर्शित करने के लिए करने की आवश्यकता महसूस हो। नेक्स्ट है यहाँ पर अंकगणित को मात्राओं के बीच सामान्य संबंधों के रूप में देखा जा सकता है। थर्ड नंबर पर है बीजगणित में अक्षरों तथा संख्याओं को साथ साथ प्रयोग किया जाता है, यह केवल अक्षर या संकेत का उपयोग मात्र नहीं है। चौथे नंबर पर है संख्या का मान जानने से ज़्यादा महत्वपूर्ण उस संख्या का दूसरी संख्याओं के साथ संबंध जानना होता है। आगे हम बात करें कि सामान्यीकरण क्या होता है। जो ये छोटे छोटे पॉइंट्स है दोस्तों, इनसे एक दो नंबर के क्वेश्चंस आपके हर बार एग्जाम में आते हैं, तो आपको इनको थोड़ा सा ध्यान से देखना है। सामान्यकरण क्या होता है, तो पहले है यहाँ पर विशेष जानकारी से सामान्य जानकारी प्राप्त करने की प्रक्रिया को हम सामान्यकरण कहते हैं। आगे हम बात करें पैटर्न की, तो पैटर्न क्या होता है। पैटर्न का सीखना जरूरी होता है क्योंकि पैटर्न आकर्षक तथा नियमों पर आधारित होते हैं एवं नियम बनाकर उन नियमों का सामान्यकरण करने में मदद करते हैं, सहायता करते हैं। आगे हम बात करें प्रतीकीकरण के बारे में, तो बीजगणित वस्तुतः अंकगणित का ही प्रसार है। बीजगणित गणित की एक संक्षिप्त भाषा है जिसका विकास अंकगणित के साथ ही संभव हो सका है। अंकगणित की संख्या प्रणाली को आधार बनाकर जब संख्याओं के स्थान पर प्रतीक अक्षरों, पदों या संकेतों का प्रयोग किया जाने लगा तो बीजगणित का जन्म हुआ।
संख्याओं के स्थान पर प्रयुक्त प्रतीक अक्षर, पद या संकेत बीज कहलाते हैं। अब हम बात करें यहाँ पर आगे अमूर्तिकरण क्या है, तो ऐसी स्थितियाँ जो हमने देखी नहीं है और शायद देख भी नहीं सकते, ऐसी परिस्थितियों को बीजगणित की भाषा में अमूर्तिकरण कहते हैं। अमूर्त सोच का विकास 10 से 11 वर्ष की अवस्था में होता है। यानी कि दोस्तों मैं किसी वस्तु के बारे में आपको कहूँ, मान लीजिए कि आपको मैं ताजमहल के बारे में बता रहा हूँ, तो आप कल्पना कर लेंगे कि ताजमहल किस तरह से है, चार स्तंभ हैं चारों ओर, एक भव्य सफ़ेद कलर की मंजिल है, इमारत है, तो आप परिकल्पना उसकी कर पाएंगे। अमूर्त सोच का विकास जो है 10 से 11 वर्ष के बच्चे हैं, जो 10-11 वर्ष से ऊपर वाले हैं, उनके मन में वहाँ पर होता है अमूर्त सोच का विकास। और मूर्त क्या होता है? मूर्त यानी कि जब आपके सामने वस्तु होगी तभी आप उसके बारे में बात कर पाएंगे। तो इस तरह से आप समझ लेंगे। समापवर्त्य क्या है? तो जो संख्याएं दी हुई संख्याओं के गुणज होती हैं उन्हें उन संख्याओं का समापवर्त्य कहते हैं। आगे हम बात करें गुणनखंड की, तो जो संख्याएं दी हुई संख्या को पूरा पूरा भाग देती हैं उन संख्याओं को उस संख्या का गुणनखंड कहते हैं। आगे हम बात करें इंपॉर्टेंट पॉइंट, चर की अवधारणा क्या है, तो गणितीय कथनों को व्यक्त करने के लिए हम अंग्रेजी, हिंदी अक्षर या प्रतीकों का प्रयोग करते हैं। इनमें अक्षर पूर्ण संख्या या प्राकृत संख्या के प्रतीक के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। इनका मान स्थिर नहीं रहता है, इनका मान, मान परिवर्तित होता रहता है, इसलिए इन्हें चर राशि कहते हैं। आगे हम बात करें समीकरण क्या होता है। समीकरण में देखिए, समीकरण दो राशियों या व्यंजकों के बीच एक संबंध होता है, जैसे पाँच प्लस एल बराबर सात माइनस एल हो जाएगा, और यहाँ पर देखिए nine plus L is equal to six plus four हो जाएगा। जब आप किसी व्यंजक में किसी चर का उपयोग करते हैं तो उन्हें समीकरण कहा जाता है। आगे हम बात करें रैखिक समीकरण कितने होते हैं, तो रैखिक समीकरण में देखिए एक सीधी रेखा बनाने के लिए, एक सीधी रेखा बनाने के लिए दिया गया समीकरण रैखिक समीकरण कहलाता है। इसके कितने भेद होते हैं, तो भेद यहाँ पर दो हैं, एक चर वाले रैखिक समीकरण और दो चर वाले रैखिक समीकरण। सभी के बारे में उदाहरण हम यहाँ पर देख लेते हैं। दोनों में देखिए, पहला उदाहरण है three n plus seven is equal to twenty five है। तो इसमें देखिए हम क्या करेंगे, एन का मान कैसे ज्ञात करेंगे, एन को इधर रख लेंगे, बाकी सब इधर भेज देंगे। तो यहाँ पर देखिए सात दोनों में से घटा देंगे तो सात हट गया वहाँ से, और three n is equal to अट्ठारह बचा, और एन बराबर हम कर देंगे यहाँ पर अठारह बटे तीन कर देंगे, और एन बराबर छः यहाँ पर भाग देने पर आ जाएगा। और इसी तरह से दूसरे उदाहरण में क्या करेंगे, minus two m plus nine is equal to one है, तो दोनों तरफ टू एम जोड़ने पर क्या करेंगे, दोनों तरफ टू एम जोड़ेंगे यहाँ पर, तो तो यहाँ पर देखिए इस टू एम से इस टू एम यहाँ पर या टू एम कैंसिल हो जाएगा और इधर टू एम बच जाएगा। यहाँ पर देखिए नौ बराबर एक प्लस टू एम हो गया और दोनों तरफ एक घटाने पर दोनों तरफ एक घटा देंगे तो एम बराबर आठ बटे दो यहाँ पर हो जाएगा। जैसे ही आठ बटे दो हो जाएगा तो भाग दे देंगे तो चार इसका उत्तर हमारे पास आ जाएगा। आगे हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है व्यंजकों का गुणा। व्यंजकों का गुणा इस प्रकार से करेंगे हम। तो उदाहरण के तौर पर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, पहला एग्जाम्पल है x प्लस वाई छोटा कोष्टक में है, फिर x प्लस थ्री छोटा कोष्टक में है, दोनों के बीच कोई चिन्ह नहीं है यानी कि मल्टीप्लाई है। तो हम इसे सोल्व कैसे करेंगे, तो पहले इस इस, इस x को x प्लस थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर इस y को x प्लस थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ पर जोड़ का चिन्ह है तो जोड़ देंगे। X को x प्लस थ्री से मल्टीप्लाई किया, y को y plus x plus three से मल्टीप्लाई किया और प्लस का चिन्ह यहाँ पर लगा दिया है। दोनों को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो x का एक्स स्क्वायर हो जाएगा और x को थ्री एक्स थ्री से करेंगे तो थ्री एक्स हो जाएगा, प्लस का प्लस हो जाएगा यहाँ पर, और y को x से करेंगे तो वाई एक्स हो जाएगा या फिर एक्स वाई आप इसे लिख सकते हैं। और आगे यहाँ पर y को थ्री से करेंगे तो थ्री वाई यहाँ पर हो जाएगा। तो इस तरह से इस समीकरण का सोल्यूशन हमारे सामने आ जाएगा। और आगे हम बात करें s माइनस नाइन यहाँ पर है छोटे कोष्टक में और दूसरी तरफ है u प्लस एस छोटे कोष्टक में, दोनों के बीच कोई चिन्ह नहीं है यानी कि मल्टीप्लाई है। तो हम इसे सोल्व कैसे करेंगे, तो s को पहले u प्लस एस से मल्टीप्लाई करना है, फिर माइनस का चिन्ह है तो माइनस लगा देना है, और नाइन को क्या करना है u प्लस एस से मल्टीप्लाई करना है। दोनों को यहाँ पर सोल्व करेंगे तो s u plus s square minus nine u minus nine s यहाँ पर हमारे पास इसका सोल्यूशन आ गया है। थर्ड हम यहाँ पर देखें तो ए माइनस थ्री मल्टीप्लाई है यहाँ पर और डी माइनस टू है। इसे सोल्व कैसे करेंगे, पहले ए को डी माइनस टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर माइनस का चिन्ह है माइनस लगा देंगे और थ्री को डी माइनस टू से मल्टीप्लाई यहाँ पर कर देंगे। तो इस तरह से हमारे सामने समीकरण हमारा आ गया है A D minus two A minus three D plus का सिक्स। आगे हम यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारा व्यंजकों का गुणनखंड किस प्रकार से करेंगे। अभी हमने देखा कि गुणनखंड दिया हुआ था, उससे हमने समीकरण व्यंजक प्राप्त किए और अब हमें व्यंजक दिया हुआ है और गुणनखंड प्राप्त करने हैं। यहाँ पर देखिए x square plus five x plus six, इसको सोल्यूशन कैसे करेंगे, फर्स्ट को और लास्ट को आपस में मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि एक्स स्क्वायर को छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः एक्स स्क्वायर हो जाएगा और जो बीच वाली संख्या है पाँच एक्स, इसके हमें दो टुकड़े करने हैं, यानी कि दो टुकड़ों में जोड़ने पर पाँच एक्स आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पर छः एक्स स्क्वायर आना चाहिए। तो दोनों टुकड़े हैं two x plus three x है, तो यानी कि two x plus three x को जोड़ेंगे तो पाँच एक्स हो जाएगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन दूना छः, यहाँ पर छः एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर लिख देंगे और यहाँ पर पाँच बाई मिस्टेक लिख गया है तो ये छः है यहाँ पर लास्ट में। तो यहाँ पर देखिए अब इसका सोल्यूशन कैसे होगा, यहाँ से इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है तो एक्स कॉमन ले लेंगे और एक्स प्लस टू कोष्टक में बच जाएगा। यहाँ पर देखिए थ्री एक्स प्लस सिक्स में क्या कॉमन आ रहा है, थ्री कॉमन आ रहा है तो थ्री कॉमन ले लेंगे और एक्स प्लस टू अंदर बच गया है तो एक्स प्लस टू यहाँ से कॉमन ले लेंगे, एक्स प्लस टू हो गया है और बाहर बच गया एक्स प्लस थ्री तो एक्स प्लस थ्री यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरह से इस समीकरण का सोल्यूशन दे देंगे। आगे हम देखिए एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है यहाँ पर x square minus nine x plus अट्ठारह। अट्ठारह को क्या करेंगे, फर्स्ट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो अट्ठारह एक्स स्क्वायर हो गया है और नाइन एक्स के क्या करने हैं, दो टुकड़े करने हैं जिनको जोड़ने पर तो माइनस नाइन एक्स आए और मल्टीप्लाई करने पर अट्ठारह एक्स स्क्वायर आए। तो x को क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए three x minus six x दो टुकड़े हमने कर लिए हैं, दोनों को जोड़ेंगे तो minus three x minus six x क्या होंगे, माइनस का नाइन एक्स हो जाएगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस से माइनस कैंसिल और छत्तीस अट्ठारह यहाँ पर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट स्टेप में हमने टुकड़े लिख दिए हैं। थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, यहाँ पर कॉमन लेंगे x माइनस एक्स थ्री में एक्स कॉमन आ गया है और एक्स माइनस थ्री हो गया है और यहाँ पर माइनस का माइनस चिन्ह आ गया है और यहाँ इन दोनों में छः कॉमन आ गया है और एक्स माइनस थ्री कोष्टक में बच गया है। दोनों दो एक्स माइनस थ्री में से एक एक्स माइनस थ्री यहाँ पर ले लिया है हमने और एक एक्स माइनस सिक्स हमने यहाँ पर ले लिया है। तो इस तरह से हमारे गुणनखंड तैयार हो गए हैं। आगे हम बात करें अन्य महत्वपूर्ण उदाहरणों के बारे में जिनसे क्वेश्चन आपके काफ़ी बार एग्जाम में आए हुए हैं। इन सभी टॉपिक्स को आपको ध्यान से पढ़ना है। यदि three x plus four y बराबर अट्ठाईस है एवं पाँच एक्स माइनस टू वाई बराबर बारह है, इनमें आपको x और y का मान प्राप्त करना है। तो क्या करेंगे, हमें इन दोनों समीकरण को जोड़ देना है। अब यहाँ पर देखिए दोनों समीकरण है तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, y का मान हटा देते हैं। Y का मान कैसे हटाएंगे, फोर वाई दोनों को जोड़ेंगे। यहाँ पर दोनों को जोड़ने पर क्या होगा कि यहाँ पर फोर वाई है और माइनस टू वाई है, तो अगर यहाँ पर फोर वाई हो जाए तो यहाँ पर वाई से वाई कैंसिल हो जाए, तो हम क्या करेंगे, इसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, जिससे क्या होगा कि ये फोर वाई हो जाएगा और यहाँ पर फोर वाई से फोर वाई कैंसिल हो जाएगा। तो इसलिए क्या किया है, समीकरण दो को दो से गुणा करने पर तो हमारे पास समीकरण तीन आ गया है, दस x minus four y is equal to twenty four, समीकरण तीन हो गया है। अब क्या करेंगे, समीकरण एक व समीकरण तीन को जोड़ने पर, तो समीकरण एक और तीन को जोड़ेंगे तो यहाँ पर फोर वाई से फोर वाई कैंसिल हो गया, three x plus ten x यहाँ पर क्या होगा थर्टीन एक्स और इज इक्वल टू में क्या हो जाएगा, यहाँ पर अट्ठाईस और चौबीस को जोड़ेंगे तो बावन यहाँ पर हो जाएगा। एक्स का मान ज्ञात कर लेंगे, बावन के नीचे तेरह को भेज देंगे तो एक्स बराबर क्या होगा, चार हो गया है। एक्स बराबर चार यहाँ पर उत्तर हमारे पास एक्स का मान आ गया है। और अब इसी इस समीकरण से एक्स के मान से क्या करेंगे, समीकरण एक में मान रख देंगे एक्स का, तो वाई का मान हमारे पास आ जाएगा। तो इस तरह से सोल्यूशन कर देंगे आप, तीन गुणा चार प्लस का चार वाई बराबर अट्ठाईस हो गया है यहाँ पर और बारह हो गया, तीन चार तीन बारह और चार वाई हो गया है यहाँ पर अट्ठाईस हो गया है। वाई का मान ज्ञात कर लेंगे, वाई इधर रख लेंगे और अट्ठाईस माइनस बारह हो गया है सोलह हो गया और चार वाई बराबर सोलह हो गए तो वाई बराबर चार हमारे पास आ गया है। और इस तरह से x बराबर चार और y बराबर चार हमारे पास दोनों मान एक्स वाई के आ गए हैं। नेक्स्ट हमारा इसी तरह से अगला क्वेश्चन है, nine a square minus forty two a b plus forty nine b square के गुणनखंड कीजिए। यदि ए बराबर पाँच है और बी बराबर दो है तो व्यंजक का मान भी आपको ज्ञात करना है। तो पहले हमारे पास देखिए समीकरण में कुछ कट रहा है तो काट देंगे।
देखिए इसको हम लिख सकते हैं थ्री ए का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, और इसको हम थोड़ा सा सोल्व करके क्या लिख सकते हैं कि two three A seven B हम यहाँ पर लिख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए उनचास बी स्क्वायर को क्या करेंगे कि सेवन बी का होल स्क्वायर हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तो क्या होगा हमारे पास, ए माइनस बी स्क्वायर बराबर क्या होता है कि A square minus two A B plus B square की स्थिति हमारे पास आ गई है। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हमारे पास आ गया है, यानी कि three A minus seven B का whole square. Three A minus seven B के होल स्क्वायर में क्या करेंगे, पाँच और दो मान रख देंगे ए और बी का, और जिसका उत्तर हमारे पास यहाँ पर एक आ गया है। उस तरह से हम इस प्रश्न का सॉल्यूशन कर लेंगे। आगे हम बात करें, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा बीजगणितीय बीजगणित सीखने की प्रक्रिया में विद्यार्थियों को आने वाले किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, क्या क्या परेशानियां बच्चों को होती है बीजगणित सीखने में या बीजगणित के क्वेश्चन सोल्व करने में। तो प्राय विद्यार्थी बीजगणित के प्रश्नों को बिना समझे यांत्रिक रूप से हल करते हैं तथा क्रियाविधि को रटकर बीजगणित के प्रश्नों को हल करते हैं। अधिकांश विद्यार्थी बीजगणित को अंकगणित से अलग विषय मानते हैं तथा यह समझ पाने की असमर्थ रखते हैं, असमर्थता रखते हैं कि बीजगणित अंकगणित का एक प्रसार मात्र है। विद्यार्थियों को बीजगणित चिंतन एवं तर्क की गहनता को न समझ पाने के कारण ही बीजगणित सीखने की प्रक्रिया में बच्चों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आप इस तरह से हर एक प्रश्न का, जितने भी प्रश्न इस यूनिट से बनेंगे तो हर एक प्रश्न का आप आंसर दे पाएंगे। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों इस यूनिट को यहीं पर ख़त्म करते हैं। जल्द मिलेंगे अगले यूनिट के साथ। तब तक दोस्तों आप वीडियोस को रिपीट पर देखते रहें, जिससे आपके जो सारे पॉइंट्स हैं वो याद रहें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन आप जरूर प्रेस कर देंगे और वीडियो को दोस्तों लाइक करके अपने सभी BSTC फ्रेंड्स में शेयर करेंगे, जिनसे उनको भी दोस्तों अपनी पढ़ाई में हेल्प हो सके। और इन सभी की पीडीएफ दोस्तों मैंने Telegram पर डाल दी है, जहां से आप पीडीएफ डाउनलोड करके अच्छे से अपनी तैयारी को कर सकते हैं।